हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि आप पा सकें latest updates. Thank you.
Welcome दोस्तों, फिर स्वागत है आपका Digital Tyari हमारा YouTube channel. और मैं कहना चाहूंगा दोस्तों, बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है देश भर से हमको। काफी क्वेश्चंस हम लोग करवा चुके हैं और इसी प्रकार से काफी क्वेश्चंस हम करवाते रहेंगे। बिल्कुल बने रहिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा सो that latest updates आपको मिल सकें। मेंस के क्वेश्चन का, Reasoning का हम लेके चल रहे हैं आपके पास Coding Decoding. दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस पिछले कुछ वर्षों से एग्जाम में बहुत ज्यादा आने लग रहे हैं। बताया गया है आपको इस वीडियो के माध्यम से कि यहां पे आपको क्या ध्यान रखना है। आपको ऑब्जर्व करना है चीजों को, आपको यह समझना है कि कौन सी चीज कैसे यहां पे काम कर रही है। आपको कॉमन ढूंढते जाना है, कुछ ना कुछ कॉमन आपको हमेशा मिलेगा और वही कॉमन आपको एग्जाम की तरफ, आपके आंसर की तरफ लेके जाएगा। दोस्तों इसमें जो चीजें नोट करनी होती हैं, सबसे पहली चीज जो आप नोट करते हैं वो है नंबर ऑफ लेटर्स। दूसरी चीज जो आप नोट करते हैं वो है first letter of the word. फिर आप एक नोट करते हैं last letter of the word. अगर वो भी कहीं नहीं मिलता है, सेकंड लेटर की हम बात करते हैं और सेकंड लास्ट लेटर की बात करते हैं। इन सारी चीजों के साथ number of vowels, number of consonants, odd even, ऐसी कुछ चीजें आएंगी। आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में एबीसीडी से लेके जेड तक कौन कहां प्लेस्ड है वो भी आपके काम आएगा। तो दोस्तों एक और क्वेश्चन आज हम लेके आए हैं, difficulty level very tough, difficulty level very high. यहां पे आप देखेंगे एक क्वेश्चन आपके सामने होगा और उस क्वेश्चन को हम कुछ देर तक रखेंगे। आप जब तक उस क्वेश्चन को पॉज कर लीजिएगा, उस क्वेश्चन को पॉज करने के बाद देखिएगा कि आप कितना समय में उसे कर पाए हैं। एक बार उसे ट्राई करिए, फिर हम आपको इसके सोल्यूशन लेके जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये डिफिकल्टी लेवल का क्वेश्चन आपके लिए। तो दोस्तों आपने देखा काफी समय लगा होगा आपको और ये एक्चुअली बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए पहले मैं आपको चीज बता दूं कि हम करने क्या जा रहे हैं। हमें इधर एक सेंटेंस दे रखा है जिसकी कोडिंग यहां पे कर रखी है और आपको ये पता लगाना होता है कि मनी के लिए कौन सा कोड है, रियली के लिए कौन सा कोड है, हैप्पी के लिए कौन सा कोड है या इज के लिए कौन सा कोड है। और ऐसा कुछ ना कुछ कॉमन आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस में देखना होता है। दोस्तों जैसा कि मैंने कहा कि इसका लेवल बहुत डिफिकल्ट था, तो बताऊं मैं आपको दोस्तों, जो सच्चाई है, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आए हैं और यहां पे अगर आप आधा घंटा से ज्यादा भी अगर आप अप्लाई कर देते, आपको इस क्वेश्चन का कोडिंग नहीं प्राप्त हो सकता था। उसका बहुत सिंपल आंसर है, इस क्वेश्चन में एक्चुअली कोई कोडिंग नहीं है। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में आते हैं जहां आपको ऑब्जर्व करना है, आप बहुत सारा समय आपका खा जाएगा, लेकिन एक्चुअली कोई कोडिंग ही नहीं है। सिर्फ एक छोटी चीज जो मुझे पक्के से पता है, जो आपको मिल गई थी, वो है नंबर ऑफ लेटर्स। और दोस्तों यही एक नंबर ऑफ लेटर वाला कोड है जिससे कि जो नीचे गिवन क्वेश्चंस होंगे वो आप कर पाएंगे। यहां देखिए दोस्तों ध्यान से, यहां पे मुझे टू मिल रहा है, फाइव मिल रहा है, फाइव मिल रहा है और सिक्स मिल रहा है। अगर आप इसको ध्यान से देखिए तो रियली जो है वो छह लेटर का है, एक सिक्स मिल रहा है। हैप्पी और मनी दोनों ही फाइव लेटर के हैं, मुझे यहां दो फाइव मिल रहे हैं और इस जो है वो टू लेटर का है, यहां टू भी मिल रहा है। अगर आप चाहें तो क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं, पांच लेटर, पांच लेटर, तीन और सात, पांच, पांच, तीन और सात। आपने देखा होगा नंबर ऑफ लेटर तो बहुत आराम से मिल गया होगा। दोस्तों बस इतना ही कोडिंग है इस क्वेश्चन में। आगे कोई भी दो अल्फाबेट लगा दिए, पीछे कोई भी एक सिंबल लगा दिया, कोई वेरिएशन नहीं है, कोई आप समानता आपको नजर नहीं आएगी, ऐसा कभी नजर नहीं आएगा। ध्यान रखें इसमें एक ऐसा वर्ड जरूर आएगा मनी, जो यहां पे मनी होगा और यहां पे K R five at the rate, K R five at the rate आपको कॉमन देगा, तो आपका जो रुझान है क्वेश्चन के प्रति वो और बढ़ जाएगा उसको देखने के लिए कि अरे कुछ ना कुछ तो कोडिंग जरूर है इसमें। लेकिन दोस्तों मैं फिर कहूंगा किसी प्रकार की दूसरी कोडिंग इसमें अप्लाई नहीं की है। आगे कोई भी दो अल्फाबेट लगा दिए, बीच वाला नंबर जेन्युइन है, फिर पीछे सिंबल लगा दिया। जो ऑप्शन आपको मिलेंगे किसी भी क्वेश्चन के लिए उसमें नंबर ऑफ लेटर से ही हम फाइंड आउट कर पाएंगे। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। ये वीडियो मेरा जरिया था आपको बताने के लिए, जरूर आपको समझ आया होगा। आप लाइक कर दीजिए और देखते रहिए, बने रहिए Digital Tyari के साथ। Thank you.
Thank you friends, thank you for watching. I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा। टॉपिक uh, हमारी तरफ से कंप्लीट हो जाता है, फिर भी अगर आपको लगता है कुछ क्वेरी, कुछ क्वेश्चंस, कुछ कंफ्यूजन अभी भी बाकी है, तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप अपने डाउट्स को टाइप कर दीजिएगा। हमारी team will definitely get back to you, आपके डाउट्स को वहीं हम सॉल्व कर देंगे। इसके अलावा कई सारे ऐसे टॉपिक्स, ऐसे कंफ्यूजन्स English के रिलेटेड आपको रहते होंगे, टॉपिक से रिलेटेड आपको रहते होंगे, आप उस टॉपिक को वहीं पे आप टाइप कर दीजिए। जिस भी टॉपिक के सबसे ज़्यादा डाउट्स या क्वेरीज रहेंगी, हमारी टीम जल्दी जल्दी उस पर भी एक वीडियो बना के आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेगी। Thank you.